friends and dear students आज हम बात करेंगे schema rate月 imagine reaction की आप इसको rearrangement reaction भी बोल सकते हैं या reaction बोल सकते हैं क्योंकि यहाँ पर एक rearrangement होगा group का उचको अगर आगे देखेंगे ठीक है तो इस reaction को अगर ध्यान से देखें तो इसमें दो तीन चीजें इंपोर्टन्ट हैं अहली बात ही है कि यहां पर जो रीजन्ट है वो अमारा क्या होता है एजाइड क्या होता है टृपल न जो है तीन नैटोजन जो वो एक साथ जुड़े हो वह क्या कहेंगे और यह रियाक्ट करेगा किसके साथ कारबॉक्सलिक एसड के साथ या कार्बोनिल ग्रूप या कीटो कुछी जो important बात है वो बहुत important बात है कुछ किताबों में सिर्फ carboxlic acid के साथ आपको reaction मिलेगी कुछ के साथ यह aldehyde की reaction carboxlic acid की साथ की जाती है तो आए दोनों के एग एक इक ग्जांपल देखते हैं और फिन दोनों की मेकनिज्म को भी समझते हैं तो सबसे पहले हम ले रहा है यहां पे carboxylic acid carboxylic acid एक जो है aromatic carboxylic acid मैंने ले लिया है चाहे आप aliphatic भी ले सकते हैं कोई problem नहीं यहां पे जैसे कि AR मतलब aromatic कोई भी लगी होगी यहां पे और वो COOH group is carboxylic acid जब हमारा azide जो है वो इसके साथ react करता है तो यहां से निकलता है CO2 ठीक है carbon dioxide निकल जाता है यहां से निकल जाता है N2 nitrogen निकल जाता है और यह rearrangement क्यों है क्योंकि जो यह arryl group है वो किसके पास चला जाता है carbon को छोड़ करके nitrogen के पास इसलिए हम इसको क्या बोल रहे है rearrangement reaction जो है बोल रहे है तो यह arryl group किसके पास जाएगा nitrogen के पास यह hydrogen nitrogen के पास रहेगा क्या बन जाएगा amine ठीक है एक arryl group के साथ NH2 that is amine product बन गया कब in the case of carboxyl acid और कुछ byproducts निकलेंगे यहां से निकलेगा CO2 तो यहां से क्या निकल जाएगा nitrogen आई आगे बढ़ते हैं और दूसरा example लेते हैं ketone और aldehyde का जब आप किसी भी ketone या aldehyde के साथ अब R1 चाहे आप methyl वगेरा group या कोई group लगा लेंगे कोई aromatic group लग सकता है कोई aliphatic group लग सकता है तो वो क्या हो जाएगा ketone और अगर hydrogen हो तो क्या हो सकता aldehyde तो aldehyde या ketone दोनों को में से किसी एक को लेकर के जब आप azide के साथ reaction कराएंगे तो क्या होगा कि अब amine नहीं बनेगा अब क्या बन जाएगा amide बनेगा amide कैसे बनेगा nitrogen या से निकल जाएगा और ये जो एक group है या ये या ये दोनों में से एक group किसके पास transfer हो जाएगा हमारे hydrogen के पास और हमको क्या एक जो alkyl group है वो किसके पास transfer हो जाएगा हमारे sorry nitrogen के पास और हमको क्या मिलेगा amide मिल जाएगा ठीक है तो ये जो transfer या एक rearrangement भी हो रही है इस carbon को छोड़ करके group जा रहा है nitrogen के पास इसलिए हम लोग इसको rearrangement बोल रहे है और जब ये ketone या aldehyde के साथ azide reaction करता है तो क्या देता है amide देता है देखिए n-co-r group is amide group और यहाँ पर जब वो carboxylic acid के साथ कर रहा था तो क्या दे रहा था amine दे रहा है ऐसा क्यों होता है आइए इसकी mechanism में करके देखते हैं तो सबसे पहले हम mechanism देखेंगे जब हम azide की reaction कराते हैं carboxylic acid के साथ तो आइए करके देखते हैं कैसे हो रहा है तो carboxylic acid है carboxylic acid का यह जो oxygen है इसके पास जो है दो अलग से क्या होते है electrons होते है जिनकों क्या कहते है non-warning electrons और क्योंकि यह जो group है carbon के साथ जुड़ा हुआ है तो यह slide क्या होता है हमारे पास negative होता है तो जो H plus है जो कि HCl या mineral acid से आ रहा होगा वो attack करेगा किस के उपर इस oxygen के उपर और क्या बन जाएगा HOH HOH मतलब पानी और पानी के रूप में यह बाहा निकलेगा जब यह बाहा निकलेगा यहां से ठीक है यह पूरा का पूरा group जो है वो बाहा निकल जाएगा जब यह बाहा निकलेगा तो क्या निकलेगा पानी और इस carbon के उपर क्या आ जाएगा positive charge क्योंकि ये bond क्या हो गया टूड गया और bonding electron हमारा oxygen लेकर अपने असाथ चला गया तो carbon के उपर क्या गया positive charge अब हमारा azide जो है वो आएगा azide को हमने खोल करके लिखा हुआ तो azide में आप देख रहा हो कि ये जो nitrogen आपको दिख रहा है ये क्या है negatively charge और carbon के उपर क्या दिख रहा भी positive charge तो simple क्या करेगा ये carbon के उपर क्या कर जाएगा attack कर जाएगा attack करके क्या करेगा यहाँ पर जुड जाएगा आएए जोड लेते हैं जोड करके हमने इसको यहाँ पर लिख लिया जब ये nitrogen इस carbon के साथ इस पर attack करके यहाँ पर जुड जाएगा तो आप देख रहा हो कि इस nitrogen के उपर अभी भी non bonding electrons उपलब्ध है या lone pair of electron जो है वो उपलब्ध है तो अब यहाँ पर कुछ चीज़े होंगी पहली चीज़ यहाँ होगी कि यहाँ से यह जो आपका 2N है यह आपस में इस nitrogen वाले bond को क्या करेंगे छोड़ेंगे और यह nitrogen के रूप में क्या हो जाएंगे बाहा निकल जाएंगे यह bond transfer हो जाएगा कहाँ पर इस carbon के उपर और यहाँ पर nitrogen और carbon के उपर क्या जाएगा double bond इस double bond के बनने के जिससे carbon के उपर अभी कितने bond है एक चार तो दिख रहे थे एक और आजाएगा तो 5 हो जाएगा तो यह जो aryl group है या कोई R group जो लगा होगा उसको क्या करेगा carbon छोड़ देगा और यह aryl group किसके पास चाल जाएगा nitrogen के पास because nitrogen के पास क्या है एक lone pair of electron तो यह extra bond क्या कर सकता है बना सकता है तो यह क्या करेगा transfer हो जाएगा यह aryl group किसके पास nitrogen के पास यह जो nitrogen और nitrogen के बीच का bond था वो transfer हो जाएगा carbon के बीच में carbon और nitrogen के बीच में क्या बन जाएगा double bond और ये जो N2 है वो क्या हो जाएगा बाहर हो जाएगा तो बाहर कर देते हैं तो देखे क्या लिख दिया मैंने ये जो arryl अभी तक carbon के पास था वो rearrange हो करके किसके पास चला गया nitrogen के पास nitrogen और carbon के बीच में क्या आ गया double bond और carbon और oxygen के बीच में double bond पहले सी था अब इसके उपर हमने इसलिए लिख दिया क्योंकि ये extra bond जो हो lone pair की वज़े से बहाँ पर nitrogen के बन रहा है तो इसको दिखा रहे है अब हमारे पास जो पहले step में पानी बना था वहां से क्या आएंगे OHN आएंगे OHN अटाक करेगा किसके उपर हमारे carbon के उपर because carbon अब इसको क्या दिखाई दे रहा है slight positive दिखाई दे रहा है उपर भी से भी खीच रहा है oxygen नीचे से भी उपर से oxygen खीच रहा है पर यह जुड़ेगा उसके बाद अब क्या हो सकता है दो चीज़े अब यह देखिए अब इस तरीके का बन रहा है जहां पर oxygen जो है उसके carbon के साथ जुड़ा हुआ है और H जो है वो यहां पर दिख रहा है कि यहां पर loan pair of electron है तो यह जो H है वो आप transfer कहां कर सकते हैं कहां पर इस nitrogen के उपर तो यह H क्या है जो nitrogen के उपर क्या हो जाएगा transfer हो जाएगा जैसे यह H जो है वो nitrogen के इस loan pair electron के साथ bond बना करके इस format में आएगा देखे H यहां से transfer हो के यहां चला गया तो इस H और O के बीच की वज़ा से जो bond था वो तूटेगा और oxygen के उपर क्या जाएगा negative charge यह bond तूटा तो H के उपर क्या गया negative charge और H transfer हो कहां कहां पर nitrogen के पास तो H जो है वो transfer कर दिया हमने है nitrogen के पास O के उपर आगया क्या negative charge अब क्या होगा simple जैसे ही आपको यह दिख रहा है यहां पर यह जो negative charge तो oxygen के उपर यह transfer हो जाएगा carbon और oxygen के बीच में carbon और oxygen के बीच में transfer होने के जैसे यह bond तूट करके कहां transfer हो जाएगा nitrogen के उपर यह पूड़ा का पूड़ा क्यों बाहर हो जाए और यह जो CO2 group है वो पार हो गया तो यह थी mechanism जब azide का action होता है carbonic acid के उपर आईए अब देखते हैं जब azide का reaction होता है हमारे LDHID या ketone के उपर तब क्या होता है फिर वैसे ही जहाँ पे SCL था वहाँ से H plus जो है वो attack करेगा हमारे carbon carbon के उपर ठीक है क्यों क्योंकि यहाँ प this dinner which जो है वो इसके साथ जोड़ जाएगा और carbon के उपर क्या जाएगा positive charge यह बंστ जैसी इसके उपर attack करेगा तो यह बंस तोटेगा क्यों पर क्यों जोड़ दिया जोड़ दिया nitrogen को carbon के ओपर क्या कि हमने जोड़ दिया जैसे यह यहाँ पर जोड़ता है इसके बाद क्या होगा कि फिर वही होगा जो वहाँ पर transfer हो था वैसे transfer यहाँ पर होगा यह bond टूटेगा ठीक है और इस bond के टूटने के जिसे nitrogen जो है वो बाहर निकल जाएगा nitrogen बाहर निकलेगा तो यह जो आरवन ग्रूप है यह transfer हो जाएगा किसके पास इस nitrogen के पास क्योंकि यहाँ पर यह पहले सही था और यह जो है यह पूरा का पूरा बहार निकल गया जब यह आरवन यहाँ से nitrogen के उपर transfer होगा rearrange होगा तो carbon के उपर क्या जाएगा plus charge क्योंकि यहाँ पर bond की क्या हो गई कमी हो गई अब जैसे यह carbon के उपर और आपको यहाँ पर nitrogen के उपर क्या है आपके loan pair of electron है तो यह carbon इस non-pair जो non bonding electrons थे या loan pair of electron थे वो carbon के उपर क्योंकि positive charge है तो carbon और nitrogen के बीच में क्या बना लेंगे double bond ठीक है तो जब यह double bond बना लेंगे और इस OH को भी आप देखर हो सब कुछ वैसे के वैसा है बस खाले क्या हो गया कि जो loan pair of electron थे तो उन्होंने carbon के बीच में carbon और nitrogen के बीच में क्या गया double bond क्योंकि carbon के उपर यहां पर इस transfer के वज़े से क्या आ रहा था positive charge अब जैसे यह बना यह दोनों एक दूसरे में क्या हो सकते हैं अगर यह OH में से यह bond टूटे और transfer हो जाए कहां पर carbon और oxygen के बीच में double bond के form में दोनों एक दूसरे से resonance form में या एक दूसरे में क्या होते रहते हैं convert होते हैं कैसे होंगे यह hydrogen जो है वो यहां से हर निकल जाएगा और यह जो hydrogen और oxygen के बीच में bond था वो transfer जगा कहा carbon और oxygen के बीच में और हमको हमारा product amide मिल जाएगा तो यही थी schematic rearrangement reaction जब carboxylic acid के साथ करते हैं azide के साथ तो क्या मिलता है amine जब ketone या aldehyde के साथ azide के साथ कर सकते हैं तो क्या मिलता है amide दोनों की mechanism भी हमने distrust कर ली दोनों को हमने देखा कि क्यों किस तरह के से reaction होती है तो इस reaction से कोई भी question होगा तो आप comment box में पूछेगा मैं इसको answer करने की कोशिश करूँगा वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत देनेवाद